हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, welcome to YouTube channel TET point Mohd Yusuf Ali के संग। samajik vigyan के BabriMasjid बनाम RAMMNDIR पर बनने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपकी सफलता में चार चांद लगाएंगे। अपेक्षा करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आएगी। पसंद आने पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा बराबर में बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और हाँ, शेयर भी करें क्योंकि ज्ञान बांटने से ज्ञान बढ़ता है, घटता नहीं। आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं और टॉपिक है हमारा BabriMasjid बनाम RAMMNDIR से संबंधित पंद्रह तो पंद्रह सौ अट्ठाईस से लेकर दो हज़ार बीस तक संपूर्ण जानकारी, अयोध्या से संबंधित संपूर्ण जानकारी, RAMLLA से संबंधित संपूर्ण जानकारी, Ram Mandir भूमि पूजन से संबंधित प्रश्न और Ram Mandir से संबंधित samajik vigyan में आने वाले प्रश्न, Ram Mandir से संबंधित सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, सेशन से संबंधित संपूर्ण प्रश्न, एसएसटी सोशल साइंस के अंतर्गत CTET, UPTET, anyTet से संबंधित संभावित प्रश्न। कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और हमने इस प्रकार के क्वेश्चन तीन वीडियो तीन पार्ट में बनाए हैं। अगर ये वीडियो पसंद आए तो तीनों तीनों वीडियो देखें। और हमारा पहला प्रश्न है, अयोध्या भारत के किस राज्य में स्थित है? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर दो, अयोध्या का प्राचीन नाम क्या था? और इसका सही उत्तर है फैजाबाद, ऑप्शन ए। प्रश्न नंबर तीन की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, रामायण के रचयिता का नाम बताइए। और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए महर्षि वाल्मीकि। प्रश्न नंबर चार की तरफ आगे बढ़ते हैं, भगवान श्री राम के पिता का क्या नाम था? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए राजा दशरथ। प्रश्न नंबर पाँच की तरफ आगे बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर पाँच है हमारा, अयोध्या किस नदी पर बसा है? और इसका सही उत्तर है सरयू नदी, ऑप्शन बी। प्रश्न नंबर छः की तरफ आगे बढ़ते हैं, Ram Mandir का भूमि पूजन कब किया गया? और सही उत्तर है इसका ऑप्शन ए पाँच अगस्त दो हज़ार बीस। प्रश्न नंबर सात है हमारा, Ram Mandir निर्माण हेतु किसके द्वारा नींव की ईंट रखी गई तथा वह किस धातु की बनी हुई थी? और इसका सही उत्तर है चांदी की। किसकी? चांदी की। प्रश्न नंबर आठ की तरफ क्या बढ़ते हैं, Ram Mandir निर्माण हेतु जिस ईंट का इस्तेमाल किया गया उसका वजन क्या था? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बाईस दशमलव छः किलोग्राम। प्रश्न नंबर दस है हमारा। प्रश्न नंबर नौ, मंदिर निर्माण के लिए लगभग कितनी पवित्र नदियों का जल मंगाया? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए सौ नदियों के, सौ नदियों से पवित्र नदियों को जल मंगा करके और इसका निर्माण किया जाएगा, नींव भरी जाएंगे। प्रश्न नंबर दस है हमारा, भूमि पूजन के दौरान कोरोना के कारण कितने कम अतिथियों को आमंत्रित किया गया? कितनों किया गया? ऑप्शन बी एक सौ पिछहत्तर। प्रश्न नंबर ग्यारह हमारा, भूमि पूजन के लिए आमंत्रित किए गए अतिथियों में सर्वप्रथम आमंत्रित कार्ड किसको दिया गया? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी श्री इकबाल अंसारी को। इकबाल अंसारी जो कि इन्होंने मंदिर मस्जिद की तरफ से अपनी पैरोकारी की थी। प्रश्न नंबर बारह है हमारा, अयोध्या भूमि पूजन के दौरान प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने किस पौधे को लगाया? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए परिजात। प्रश्न नंबर तेरह हमारा, RAM MNDIR का निर्माण किस वस्तु का, किस वास्तुकला में किया जाएगा? और इसका सही उत्तर है नागर शैली में बना अष्टकोण मंदिर, ऑप्शन बी। प्रश्न नंबर चौदह हमारा, RAM MNDIR का पहला मॉडल कब बना? और इसका ये कब बना? अठारह सौ, अठारह सौ नवासी में। और अगला क्वेश्चन है हमारा प्रश्न नंबर पंद्रह, RAM MNDIR का नक्शा तैयार करने वाले चीफ आर्किटेक्ट का नाम क्या था? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी निखिल सोमपुर। प्रश्न नंबर सोलह, RAMLLA कितनी ऊंचाई पर स्थापित किए जाएंगे? और इसका सही उत्तर है सत्रह फीट। कितना है इसका? सत्रह feet, option A, option A. प्रश्न नंबर सत्रह हमारा, RAM MNDIR की लंबाई, चौड़ाई तथा ऊंचाई कितने फीट पर हो, कितने फीट होगी? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए लंबाई इसकी 360 फीट होगी, चौड़ाई इसकी 235 फीट होगी और ऊंचाई जो होगी इसकी 161 फीट होगी। ये संशोधित संशोधित लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई है। प्रश्न नंबर 18 की तरफ आगे बढ़ते हैं। हर मंजिल पर कितने खंभे होंगे? हर मंजिल पर कितने खंभे होंगे? ऑप्शन ए और 106। प्रश्न नंबर 19 है हमारा, RAMMNDIR में कितने मंडप होंगे? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी। प्रश्न नंबर 20, RAMMNDIR कितने मंजिला बनेगा? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 3 मंजिला। प्रश्न नंबर 21 है हमारा, RAMMNDIR बनाने हेतु कितने ऐतिहासिक एवं पवित्र स्थलों की मिट्टी मंगाई गई? और इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी दो हजार, दो हजार पवित्र स्थलों से मिट्टी मंगाई गई है। और प्रश्न नंबर 22 है हमारा, RAMMNDIR कितने वर्षों में बनकर तैयार हो जाएगा? और इसको बनने में जो टाइम लगेगा वो ऑप्शन ए का अनुमान है कि इसके बनाने में 3 से 7 वर्ष लग जाएगा। प्रश्न नंबर 23, अयोध्या विवाद कितने एकड़ जमीन पर था? कितने पर था? ऑप्शन नंबर बी 2.77 एकड़ जमीन पर, ना कि 57 एकड़ जमीन पर। प्रश्न नंबर 24 की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। बाबर के सेनापति का क्या नाम था जिसमें मस्जिद बनवाने में अहम भूमिका थी? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मीर बाकी। प्रश्न नंबर 25, संपूर्ण मंदिर में कितने खंभे निर्मित होंगे जो 10 एकड़ क्षेत्रफल पर बना होगा? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक तीन सौ अठारह। प्रश्न नंबर 26 की तरफ आगे बढ़ते हैं। और प्रश्न नंबर 26 है हमारा, बाबर भारत किस वर्ष आया? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1526 में यहाँ पर भारत में इसने प्रवेश किया था। प्रश्न नंबर 27 की तरफ आगे बढ़ते हैं। RAMMNDIR का गर्भगृह की विशाल संरचना कितने क्षेत्र में होगी?
और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 20 फीट। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 28, BABRIMASJID का निर्माण बाबर ने किस वर्ष कराया? और इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1528। और अब वक्त है हमारा सवाल आपका जवाब। सवाल है, RAMLLA के प्रथम दर्शन करने वाले माननीय प्रधानमंत्री जी का नाम बताइए। प्रथम है स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी, द्वितीय है माननीय श्री नरेंद्र मोदी, श्री नरेंद्र मोदी। और इसका जवाब कमेंट में लिख करके देना है कि ए ऑप्शन सही है या बी ऑप्शन सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 29, भूमि पूजन का मुहूर्त समय क्या था? ऑप्शन ए बारह बजकर चवालीस मिनट आठ सेकेंड, यह समय सबसे अच्छा माना गया था। प्रश्न नंबर 30, 22 किलो 600 ग्राम केजी वजनी चांदी की ईंट का क्या मूल्य होगा? ये उस ईंट की वजन की बात की जा रही है जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने नींव में रखी थी, तो उसका दाम क्या होगा, मूल्य क्या होगा? बारह लाख, बारह लाख साठ हजार, ऑप्शन ए। इस प्रकार अगर हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मित्रों को शेयर करें, क्योंकि शेयर करने से ज्ञान बढ़ता है, घटता नहीं। TET POINT Mohd Yusuf Ali के संग। और हाँ, अगले नेक्स्ट वीडियो हमारी इसी से संबंधित, RAM MNDIR से संबंधित क्वेश्चन जो होंगे उनको देखना ना भूलें।